हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल और मैं हूं Harsahay chopra. दोस्तों, आज इस वीडियो में हम neet टॉपर्स की चर्चा नहीं करेंगे, हम उन students की चर्चा करेंगे जिन्होंने टेंथ और ट्वेल्थ क्लास किसी गवर्नमेंट स्कूल से पास करने के बाद neet की कोचिंग एक फ्री इंस्टीट्यूट से लेते हुए neet में अच्छी रैंक हासिल की। जब student का मेहनत, लगन व दृढ़ निश्चय है तो उसकी ज़रूरत उसके कहीं आड़े नहीं आती है। आकाश व एलन जैसे इंस्टीट्यूट की ज़रूरत ही नहीं है उसको। उसके लिए तो ये तीनों student मेहनत, लगन व दृढ़ निश्चय ही काफ़ी हैं। ये बच्चे और कोई नहीं, राजस्थान के पिछड़े इलाके Barmer के शेर हैं, जिन्होंने भूख और गरीबी के कारण कुछ नहीं देखा, लेकिन दृढ़ निश्चय के कारण गरीबी और भूख तो इनको बिल्कुल भी महसूस नहीं हुई। आज ये अच्छे मुकाम पर हैं। तो आइए बात करते हैं neet 2016 में मेहनत के बल पर जगह बनाने वाले सुरेश कुमार और नेम सिंह की। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को like व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि इस प्रकार के वीडियोज़ हम लेके आते रहते हैं। तो दोस्तों, इसमें ये आर्टिकल है हिंदुस्तान टाइम्स का, इसमें लिखा है खाली पेट से लेकर खुर तक neet, ये राजस्थान के लड़कों ने जीतने के लिए कड़ा संघर्ष किया। Barmer में कुछ डॉक्टरों द्वारा शुरू की गई पहल 50 ग्रामीण छात्रों को सहायता प्रदान करती है जो अपने स्कूल की फीस का भुगतान नहीं कर सकते और संस्थानों की सबसे बड़ी बुनियाद पहुंच नहीं है। इसमें से कुछ अनाथ छात्र हैं जबकि कुछ दैनिक मजदूरी के रूप में काम करते हैं। तो मैं आपको यहाँ बता दूं, Barmer में 50 villagers के नाम से एक संस्था है जो कुछ डॉक्टरों ने मिलकर शुरू की है। तो इसमें ये संस्था में ये बच्चे और इस प्रकार का ये वहाँ कोचिंग लेते हैं। इसमें आगे लिखा है कि Barmer में कुछ डॉक्टरों द्वारा शुरू की गई एक पहल 50 ग्रामीण छात्रों को सहायता प्रदान करती है जो अपने स्कूल की फीस का भुगतान नहीं कर सकते और संसाधनों की सबसे बुनियाद तक नहीं पहुंचते। तो किसी भी अन्य छात्र की तरह राजस्थान के Barmer जिले के सुरेश कुमार ने राष्ट्रीय पात्रता सह परीक्षा neet को पास करने के लिए कड़ी मेहनत की। मैं आपको हर वीडियो में यही बताता हूं कि मेहनत के अलावा और कोई विकल्प नहीं है। कुमार ने अपने पहले प्रयासों में neet को क्रैक करने के लिए भूख और गरीबी का मुकाबला किया और देश भर में निजी और सरकारी चिकित्सा एवं दंत चिकित्सा संस्थानों में प्रवेश निर्धारित करने वाली परीक्षा में अखिल भारतीय रैंक नौ सौ पचानवे को सुरक्षित किया।
पडरू गाँव के निवासी कुमार ने माता पिता की मृत्यु तब हुई जब वह केवल सात वर्ष के थे। उनका बड़ा भाई उसकी देखभाल करता है और एक छोटी बहन सहित दो अन्य भाई बहन हैं जो मानसिक रूप से विकलांग हैं और पोलियो से पीड़ित एक भाई है। उनका कहना है कभी कभी मेरे बड़े भाई हमारे लिए भोजन का प्रबंध करते थे। जब वह ऐसा करने में असफल रहा तो हमें भूखे पेट सोना पड़ा। ऐसी स्थिति के बावजूद मेरे भाई ने हमेशा मेरा समर्थन किया और मुझे अपनी पढ़ाई पूरी करने के लिए प्रेरित किया। सुरेश, जिन्होंने एक सरकारी स्कूल से टेंथवीं यानी कि टेंथ क्लास कक्षा पूरी की है। ऐसे ही बांद्रा गाँव के नेम सिंह के पास बताने के लिए कुछ ऐसी ही कहानी है। नेम सिंह के माता पिता की 2008 में सड़क दुर्घटना में मृत्यु हो गई, जब वह पाँचवीं कक्षा में थे और अपनी शिक्षा जारी नहीं रख सके। अपने रिश्तेदारों और 50 ग्रामीणों की थोड़ी मदद से वह अब neet में 6024 रैंक पर दावा कर सकता है। कुमार और सिंह की तरह 26 अन्य छात्रों ने भी अपनी सभी कठिनाइयों के बावजूद अपने सपनों को पालन करने में मदद करने के लिए 50 ग्रामीणों को धन्यवाद दिया। तो ये 50 ग्रामीण एक संस्था है जो मैंने इसके बारे में बताया। Barmer में इसके बारे में हम और चर्चा कर लेते हैं। तो Barmer में कुछ डॉक्टर्स द्वारा शुरू की गई एक पहल 50 ग्रामीण छात्रों को सहायता प्रदान करती है जो अपने स्कूल की फीस का भुगतान नहीं कर सकते और संसाधनों की सबसे बुनियाद तक नहीं पहुँच सकते। इसमें से कुछ छात्र अनाथ हैं, जबकि कुछ दैनिक मजदूरी के रूप में काम करते हैं। 50 ग्रामीणों के संस्थापक डॉक्टर भारत सहारन कहते हैं, इसका श्रेय छात्रों को जाता है। मैं उनके समर्पण को सलाम करता हूँ। ऐसे समय में जब कई छात्र ने प्रतिस्पर्धा के माहौल के मानसिक तनाव के कारण आत्महत्या कर ली है, नियति द्वारा चुनौती की गई इन 28 छात्रों की सफलता ने दूसरों के लिए एक उदाहरण पेश किया है कि चुनौतियों का सामना कैसे किया जाए। डॉक्टर सहारन कहते हैं कि एक सरकारी स्कूल में पढ़ने के दौरान उन्हें लगा कि शिक्षक उन छात्रों की उपेक्षा कर रहे हैं जो उनसे ट्यूशन नहीं लेते थे। उन्होंने कहा, इससे मुझे और मेरे जैसे सैकड़ों अन्य छात्रों को चोट पहुँची, लेकिन हम असहाय थे। मैं भाग्यशाली हूँ कि मेरे पिता किसी तरह मुझे शिक्षित करने में कामयाब रहे और आज मैं एक डॉक्टर हूँ। लेकिन मैंने उन लोगों के बारे में सोचा जो अपने माता पिता को खो चुके हैं और उनके पास पर्याप्त संसाधन नहीं थे। मैंने उनके लिए काम करने का फैसला किया, ये ऐसा वो कहते हैं।
शुरुआत में मैंने अपने दोस्तों डॉक्टर ओम प्रकाश और डॉक्टर हरदान के साथ विचार विमर्श साझा किया, जिन्होंने मेरा समर्थन किया और मेरे साथ सहमत हुए। बाद में हमने Barmer में कई डॉक्टरों के साथ अपनी योजना साझा की, जिन्होंने न केवल हमारी सराहना की बल्कि हमारे साथ जुड़ गए। तो ये है उनकी कहानी है। इसके बाद में यह है neet 2016 के students की कहानी है। इसके बाद में neet 2017 व 2018 में भी इसी तरीके के बहुत से छात्र सेलेक्ट हुए हैं। जैसे प्रिंस कड़वासरा, पिता रामाराम कड़वासरा, रैंक फाइव ली है इसने। अमृतलाल प्रजापत भगवानाराम रैंक 555, सवाई राम माली पिता हुक्माराम माली रैंक 3470, साहिल जैन पिता प्रदीप जैन रैंक सात हज़ार नौ छः, विशाखा चंडक अनिल कुमार रैंक दस हज़ार चार सौ अस्सी, भूराराम कुमावत पिता शंकरराम कुमावत रैंक तेरह सौ नौ, पार्वती विश्नोई पिता भगवानाराम रैंक तीन हज़ार नौ सौ अट्ठाईस, दुर्गवीर चौधरी पिता मूलाराम चौधरी रैंक नौ हज़ार चार सौ, झुंझार सिंह भाटी पिता जबर सिंह भाटी दस हज़ार आठ सौ उन्नीस, पुष्पा जांगिड़ पिता गोकुलाराम अठारह सौ इक्यासी, पवन डगेर पिता जोगाराम डुगेर रैंक पाँच हज़ार बहत्तर, सवाई सिंह जांगिड़ पिता बाबूलाल रैंक दस हज़ार तीन सौ छप्पन, रमेश कुमार पद्माराम दस ग्यारह हज़ार चार सौ दो, रामनिवास पिता मांगीलाल रैंक दो हज़ार नौ सौ छियालीस, जोगेंद्र विश्नोई पिता कृष्णाराम सात हज़ार सात सौ ग्यारह, गोपाल जानी पिता महेश कुमार दस हज़ार पाँच सौ अट्ठावन, परमिला पिता हरिकिशन रैंक बारह हज़ार चार सौ इक्यावन। तो दोस्तों इस प्रकार से ये छात्र हैं जिन्होंने 2017, 18, 2016 इनमें काफ़ी students ने अच्छी मेहनत के साथ में अच्छी रैंक हासिल की है। ये student जिन्होंने टॉप तो नहीं किया लेकिन विपरीत परिस्थितियों में अपना मुकाम हासिल कर लिया है। वीडियो के अंत में मैं यही कहना चाहूँगा कि अगर student में कुछ कर गुजरने का जज्बा है तो विपरीत परिस्थितियाँ भी अनुकूल बन जाती हैं। अगर आपका सपना भी डॉक्टर बनने का है तो अभी समय है, लग जाओ, प्रतिदिन 14 से 15 आवर्स study करो। मैं आपसे टॉप करने का वादा तो नहीं करता, लेकिन इतना वादा ज़रूर करता हूँ कि आपकी गवर्नमेंट सीट पक्की है। इस वीडियो में यहीं एंड करता हूँ इसको, और आशा करता हूँ कि मेरी बातों का अमल करते हुए आप भी आज से ही मेहनत शुरू कर देंगे। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को like व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नए वीडियो में नई जानकारी के साथ में, तब तक मैं आपसे लेता हूं विदा। नमस्कार।